ने यहाँ पर गेम को खेलना था और जो ऐसा नहीं करेगा उसको बिजली के झटके दिए जाएँगे। क्या आपने कभी ऐसी गेम खेली है जिसमें एक गलती की वजह से आपकी जान भी जा सकती है? तो कहानी के शुरू में हम एक मशहूर YouTuber को देखते हैं, जिसका नाम Chex Pro होता है। वो अपने स्टूडियो में बैठा एक गेम के बारे में बता रहा था। वो बताता है कि इस गेम में आठ प्लेयर्स होंगे और आठ ही बेस्ट गेम्स होंगी, लेकिन इस गेम का विनर सिर्फ़ एक ही होगा जो इस गेम को अकलमंदी से खेलेगा और इस गेम का नाम होगा Octo-games, जो इस मूवी का नाम भी है। इसके बाद हमें Jax Pro के स्टूडियो का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर Carrie नाम की लड़की भी इस गेम में हिस्सा लेने आई थी। यहाँ पर सबसे पहले Carrie सी Chex Pro के स्टाफ के लोग एक पेपर पर साइन लेते हैं, जो कि इस गेम में हिस्सा लेने के बारे में थी। Carrie तभी यहाँ पर ये भी नोटिस कर लेती है कि उस स्टूडियो में हर जगह पर कैमरास लगे हुए थे। यहाँ Carrie के अलावा और लोग भी थे जो इस गेम में हिस्सा लेने आए थे। वहाँ पर जितने भी लोग थे सबको ये लग रहा था कि वो बड़ी ही आसानी से जीत जाएँगे। तभी वहाँ एक स्क्रीन चलती है जिस पर Chex Pro आता है, जिसने अपने चेहरे पर मास्क पहना हुआ था। वो सभी को यहाँ पर गेम्स के बारे में बताता है। वो ये भी कहता है कि इस गेम के बाद वो सोशल मीडिया को छोड़ देगा। वो कहता है कि मेरे सारे अकाउंट्स जिस पर 115 मिलियन followers हैं, मैं अपनी आईडी उस इंसान को दे दूँगा जो इस गेम को जीतेगा, यानी कि इस गेम का विनर होगा। जिसको सुनकर गेम खेलने आए प्लेयर्स सभी खुश हो जाते हैं, पर थोड़ा हैरान भी थे। सब कुछ बताने के बाद Chex Pro यहाँ पर सबको पहली गेम का नाम बताता है, Simon Says. वो कहता है कि जब Simon Says कहकर आप लोगों को कुछ भी करने का कहा जाए, आप लोगों को वैसा ही करना होगा। जैसा कि साइमन कहेगा जंप करो, कूदो, तो आप लोगों को कूदना होगा। और अगर इसके अलावा किसी ने कुछ भी किया तो इस गेम से निकाल दिए जाएँगे और बाकी के बच्चे लोग आगे इस गेम को खेलेंगे। इसी तरह से गेम आगे बढ़ती रहेगी और आखिर में एक विनर होगा, जिसके बाद वहाँ पर एक फॉक्समैन आता है जिसने लोमड़ी का ड्रेस पहना हुआ था। इसका काम हारने वाले प्लेयर्स को गेम से बाहर करने का था। उसको देखकर सब बहुत खुश थे। वहाँ पर स्टाफ का एक और आदमी जिसने लाल रंग के कपड़े और चेहरे पर मास्क पहना हुआ था, वो सीढ़ियों से ऊपर जाकर गन लेकर बैठ जाता है। अब गेम शुरू हो गई थी। यहाँ पर एक प्लेयर ने गलती कर दी थी। वो फॉक्समैन उसको अपने पास बुलाता है और बुरी तरह एक हथौड़ा लेकर उसे मार देता है। उस प्लेयर को मरता देख सभी डर गए थे। तभी एक लड़की वहाँ से भागने की कोशिश करती है, लेकिन यहाँ ऊपर बैठा आदमी उस पर भी गोली चलाकर उसे मार देता है। ऐसे ही वो बहुत से लोगों को मार देते हैं जो जो भागने की कोशिश कर रहे थे। ये सब देखकर वहाँ पर बचे हुए प्लेयर्स इस बात को समझ गए थे कि अगर उन्होंने इस गेम को ना खेला तो उन्हें भी अपनी जान से जाना होगा। इस गेम को दोबारा से खेलने का कहा जाता है। साइमन सबको एक टांग पर खड़े होने का कहता है, पर एक प्लेयर से गलती हो गई थी, उसका बैलेंस खराब हो जाता है। तभी एक स्टाफ का आदमी उस पर भी गोली चलाकर उसे मार देता है, जिसके बाद अगला काम ये था कि सबको कुछ वक्त के लिए अपना सांस रोकना होगा। पर यहाँ पर एक लड़की को उल्टी हो जाती है, मतलब वो अपना सांस रोक नहीं पा रही थी, इसीलिए उसे भी गोली चलाकर मार दिया जाता है। उस लड़की को देखकर वहाँ पर प्लेयर्स भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन उन्हें भी वहाँ पर मार दिया जाता है। पहला राउंड खत्म हो गया था, बचे थे आठ प्लेयर्स जिनको Jax Pro मुबारकबाद देता है और कहता है कि आप लोगों को इस गेम को खेलना होगा और सभी को एक एक करके अपने बारे में बताने का कहता है, जिनमें से Carrie अपने बारे में बताती है कि वो एक singer है। दूसरा प्लेयर एक वीडियो गेम स्ट्रीमर था, यानी कि वो बहुत सी लाइव वीडियो गेम्स खेला करता था। तीसरी प्लेयर एक कॉमेडियन होती है, जबकि चौथी एक कुक थी और पांचवा प्लेयर अपना नाम स्टीवन बताता है। छठा प्लेयर एक बिजनेसमैन था, सातवें जिम ट्रेनर और आखिर में आठवीं प्लेयर जो कि कार्टून चैनल की होस्ट थी। इन सब के बाद Jax Pro को एक आदमी उसे इस गेम की वीडियो देता है, जिसको लेकर वो अपने दोस्त के पास जाता है और उसे बताता है कि बहुत जल्दी हम यहाँ से भाग जाएंगे। दोबारा से हम स्टूडियो को देखते हैं। बचे हुए आठ प्लेयर्स को इस गेम को खेलने के लिए कपड़े दिए गए थे, जिनको सभी पहन लेते हैं, पर सबके सब अब भी बहुत ज्यादा डरे हुए थे। सब यही सोच रहे थे कि आखिर इनके साथ होने क्या वाला है, ये जिंदा रहेंगे या पहले प्लेयर्स की तरह मारे जाएंगे। यहाँ पर Carrie के साथ कॉमेडियन और जिम ट्रेनर ने मिलकर अपनी एक टीम बना ली थी। उन्हें देख बिजनेसमैन भी स्टीवन के साथ अपनी टीम बना लेता है, जिसके बाद अब दूसरी गेम शुरू हो गई थी। इसमें Jax Pro बताता है कि सबको एक नंबर दिया जाएगा और उसी नंबर के मुताबिक सब अपनी बारी का इंतजार करेंगे। उसके बाद जिसका नंबर होगा उसे जंप कूद कर आगे बढ़ना होगा। जब बोर्ड नीला होगा तब आप लोगों ने आगे जाना है और लाल रंग के आने पर रुक जाना होगा। अगर कोई लाल रंग के आने पर आगे बढ़ा या कूदा तो वो हार जाएगा। जैसे ही कोई भी एक प्लेयर इस गेम में हारेगा तो ये गेम यहीं पर खत्म हो जाएगी। अब गेम स्टार्ट होती है, बारी बारी सब खेलते हैं। यहाँ पर बिजनेसमैन एक चालाकी करता है, वो Carrie से अपना नंबर बदल लेता है। फिर बारी आती है टीवी शो होस्ट की। वो बहुत ही आराम से अपनी गेम को खेल रही थी। तभी यहाँ पर स्टीवन सीटी बजाता है, जिससे उस बेचारी का ध्यान भटक गया था और गलती से वो लाल रंग के आने पर आगे बढ़ जाती है। तभी फॉक्समैन आता है और आकर उसे अपने हथौड़े से मार देता है। जैसा कि इस गेम का असूल था, जो हारेगा वो अपनी जान से जाएगा। Carrie बहुत रोती है, वो अपनी साथी की जान बचाने की कोशिश करती है, पर फॉक्समैन उसे भी मुक्का मारकर दूर करता है। अब यहाँ पर दूसरी गेम भी खत्म हो गई थी, जिसके बाद हम बचे सात प्लेयर्स को देखते हैं जो एक बड़े हॉल कमरे में थे। Carrie और कॉमेडियन लड़की अभी भी अपनी साथी के लिए बहुत दुखी थी। तभी उन दोनों के पास बिजनेसमैन आता है, जो कह रहा था कि स्टीवन को हराने में उन्हें उसकी मदद करनी होगी, क्योंकि उसी की वजह से उनकी साथी की मौत हुई है। वो कहता है कि वो एक बहुत ही बुरा इंसान है। वो दोनों उसकी बातों को सुनकर हाँ कर देती हैं, मतलब अब ये बिजनेसमैन की टीम में शामिल हो गई थी। उधर दूसरी साइड पर कुक भी अपने लिए पार्टनर ढूंढ रही थी, क्योंकि वो भी अकेली थी। उसे वहाँ पर सब मना कर देते हैं। जब वो स्टीवन के पास जाती है तो वो उसे गुस्से में जोर से मुक्का मारता है, जिससे उसकी नाक से खून आने लगा था और वो बेहोश हो गई थी। तभी वीडियो गेमर लड़का उसके पास आता है और उसका खून साफ करता है। वो Carrie और कॉमेडियन लड़की को ये भी कहता है कि मुझे तुम्हारी साथी की मौत का बहुत अफसोस है। वो लड़का भी अब Carrie और कॉमेडियन लड़की के साथ मिल गया था। वो उन दोनों से कहता है कि आज रात हमें यहाँ से बाहर जाने का रास्ता ढूंढना होगा, क्योंकि वो और मजीद इस गेम को खेलना नहीं चाहते थे। उधर दूसरी तरफ हम Jax Pro को देखते हैं, जो अपने दोस्त के साथ था, जिसको हमने कहानी के शुरू में भी देखा था। उसके दोस्त के पास सभी प्लेयर्स के मोबाइल फोन थे, जो बैठकर मोबाइल से उनके घर वालों को मैसेजेस कर रही थी ताकि किसी को भी शक ना हो कि वो मुसीबत में है, क्योंकि इस गेम के बारे में किसी को कुछ भी नहीं पता था। वो दोनों तीन दिन के अंदर अंदर यहाँ से भागने का प्लान भी बना लेते हैं, जिसके बाद प्लेयर्स के लिए तीसरी गेम को शुरू कर दिया जाता है, जिसका नाम था ऑब्स्टिकल कोर्स। इस गेम में इन्होंने भूल भुलैया बाउंसी को पार करना था। Jax Pro बताता है कि ये प्लेयर्स की मर्जी होगी कि वो इस गेम को खेलना चाहते हैं या नहीं। तभी ये बात सुनते ही जिम ट्रेनर जल्दी से इस गेम को खेलने के लिए तैयार हो जाती है और टाइम शुरू होते ही ऑब्स्टिकल कोर्स को पार करने लगी थी, मगर उसके अंदर जाते ही उसे फॉक्समैन मिलता है जो उसे आगे जाने से रोक रहा था, पर जैसे तैसे वो उससे बाहर आ जाती है। सब उसे देखकर बहुत खुश थे, लेकिन यहाँ पर तभी एक आदमी उसे गोली मार देता है क्योंकि उसने इस गेम को टाइम पर पूरा नहीं किया था। Carrie भी इस गेम को खेलना चाहती थी पर रुक जाती है। वो सबसे कहती है कि मैं यहाँ से बाहर निकलना चाहती हूँ, चाहे बाहर की जिंदगी जैसी मर्जी हो, मैं बस यहाँ से जाना चाहती हूँ। मगर थोड़ी ही देर बाद वो कहती है क्या पता इस गेम को जीतने के बाद मेरी जिंदगी बदल जाए, इसीलिए ये सब सोचकर वो दोबारा से टीम में जाकर खड़ी हो जाती है, जिसके बाद ये गेम भी खत्म हो गई थी। अब रात को हम एक लड़की को देखते हैं जो हॉल के बाहर पहरा दे रही थी, जो Jax Pro की ही साथी थी। वो अपनी जेब में कुछ छुपाती है। ऐसा करते उसे दूसरा आदमी देख लेता है और कहता है कि सोच लो, Jax Pro के साथ अगर कोई गद्दारी करोगी तो बहुत पछताओगी। लेकिन वो ये बात सुनकर वहाँ से चली जाती है और कॉल करके Jax Pro की दोस्त को बुलाती है। वो उस चीज को लेकर उसे दे देती है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि Jax Pro की दोस्त उसे मारना चाहती थी और उसने इस लड़की से जहर मंगवाया था ताकि वो Jax Pro को मार सके। इसके बाद हमें दोबारा से हॉल का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर Carrie का साथी उसे जगाता है जो कि सो रही थी, क्योंकि आज रात इन्होंने यहाँ से भागने का प्लान किया हुआ था। वो लड़का जाकर फॉक्समैन को देखता है। उसे लग रहा था कि वो सो रहा है, पर जैसे ही वो उसके हथौड़े को हाथ लगाता है तो वो जाग जाता है। तभी वो लड़का उससे डर जाता है और चुपचाप जाकर सो गया था। सुबह भी हो गई थी। साथ ही इनकी चौथी गेम भी शुरू हो जाती है। ये गेम थी म्यूजिकल चेयर, यानी कि जब तक म्यूजिक चलता रहेगा इन्हें चेयर्स के इर्द गिर्द घूमना होगा और म्यूजिक के बंद होने पर जो सबसे पहले बैठेगा वही जीत जाएगा और जो नहीं बैठ पाएगा वो हार जाएगा। फिर जो आखिर तक इस गेम को खेलेगा उसके अकाउंट में बहुत से पैसे भेजे जाएंगे। ये गेम अब शुरू होती है। एक एक कर कर सभी प्लेयर्स बाहर हो गए थे। आखिर में कुक लेडी और स्टीवन बचते हैं, जहां दूसरी तरफ उन प्लेयर्स को भी दिखाया जाता है जो गेम से तो बाहर हो गए थे पर वो अभी भी जिंदा थे। तभी यहाँ पर Jax Pro की वीडियो चलती है जिसमें वो बताता है कि गेम में एक मजे का ट्विस्ट है, यहाँ पर वो मरेगा जो आखिर में चेयर पर नहीं बैठ पाएगा। अब स्टीवन और कुक लेडी में मुकाबला होता है जहाँ पर कुक लेडी जीत रही थी, लेकिन तभी स्टीवन उसे चेयर से नीचे गिरा देता है और खुद उस चेयर पर बैठ गया था। बेईमानी से स्टीवन ने इस गेम को जीत लिया था। उसकी इस हरकत को बाकी के प्लेयर्स भी स्क्रीन पर देख रहे थे। ये सब देखकर बिजनेसमैन सबको स्टीवन के खिलाफ भड़काता है कि उसे तो सिर्फ अपनी जीत की पड़ी है, उसे किसी की कोई फिक्र नहीं। ये सब बातें सुनकर सभी बचे हुए प्लेयर्स बिजनेसमैन की टीम में शामिल हो गए थे। ये गेम भी खत्म हो जाती है, जिसके बाद Jax Pro कुक लेडी के पास आता है जो बहुत ज्यादा जख्मी थी। वो उससे कहता है कि मैंने देखा तुमने सारी गेम्स को बहुत अच्छे से खेला है, पर अब मैं ये चाहता हूँ कि तुम मेरे स्टाफ का हिस्सा बनो। वो कुक इस बात पर खुशी खुशी मान गई थी। दूसरी तरफ हॉल में Carrie और बाकी के प्लेयर्स थे इन्होंने अब पांचवी गेम को खेलना था, जिसका नाम था हाइड एंड सीक, यानी कि इन्हें इस घर में छुपना होगा और फॉक्समैन इन्हें ढूंढेगा। Jax Pro बताता है कि जिसको सबसे पहले ढूंढ लिया गया वो मारा जाएगा। तभी जल्दी जल्दी सब छुप जाते हैं। फॉक्समैन एक कोने की तरफ जाने लगता है जहाँ पर Carrie छुपी हुई थी, पर तभी स्टीवन आवाज कर देता है जिससे फॉक्समैन उसकी तरफ बढ़ता है, पर वो जल्दी से दूसरी तरफ जाकर छुप गया था जहाँ पर बाकी के दो प्लेयर्स भी छुपे हुए थे। तभी Carrie इस घर से बाहर जाने का रास्ता तलाश कर रही थी। उधर दूसरी तरफ स्टीवन और बिजनेसमैन मिलकर कॉमेडियन लड़की को धक्का देकर बाहर निकाल देते हैं। फॉक्समैन ने उसे देख लिया था और उसे पकड़कर मारने लगता है। आवाजें सुनकर Carrie अपनी दोस्त को बचाने जाती है, पर उसके पहुंचने से पहले फॉक्समैन ने कॉमेडियन लड़की का गला दबाकर उसे मार दिया था। ये देख Carrie बहुत रोती है। उसकी दोस्त की मौत के साथ ये गेम भी खत्म हो गई थी। Carrie अब बहुत ज्यादा दुखी थी। वो वहाँ पर स्टीवन पर चिल्लाती है और कहती है कि तुमने अच्छा नहीं किया। तभी हम दूसरी तरफ Jax Pro को देखते हैं जो कुक लेडी को अपने साथ स्टूडियो में ले गया था, जहाँ पर उसने उसी लड़की को बांध कर रखा हुआ था जिसने इसकी दोस्त को इसे मारने के लिए जहर दिया था। इसका मतलब ये था कि Jax Pro को अपनी दोस्त की सच्चाई पता चल गई थी कि वो इसे मारना चाहती है। वो कुक लेडी से कहता है कि इस लड़की को देखो, तुम्हें इसे मारना है, इसने मेरे साथ गद्दारी की है, अगर तुम मेरी टीम में शामिल होना चाहती हो तो इसे मार दो। ये बात सुनते ही कुक लेडी पागलों की तरह उस लड़की पर हमला कर देती है और उसे भी मार देती है। इसके बाद इनकी छठी गेम शुरू हो जाती है। यहाँ पर इन्होंने बड़ी सी बॉल को दूसरी तरफ फेंकना था जो कि वजन में बहुत भारी थी। अब इस गेम में आखिर में मुकाबला Carrie और बिजनेसमैन का था, जहाँ पर Carrie उसे हरा देती है। उसने कॉमेडियन लड़की का बदला ले लिया था, इसीलिए अब जब यहाँ पर बिजनेसमैन हार गया था तो उसे भी गोली मार दी जाती है, मगर वो मरते हुए फॉक्समैन का मास्क हटा देता है। इस बात पर उसे बहुत गुस्सा आया था। वो अपना हथौड़ा लेकर बिजनेसमैन को मार देता है। ये देख सभी प्लेयर्स डर गए थे, जिसके बाद Jax Pro स्क्रीन पर आता है और इन्हें सातवीं गेम के बारे में बताता है जो इन्हें शाम को खेलनी थी। Jax Pro जो अपने दोस्त के साथ था, उसकी दोस्त उसके लिए जूस लाती है जिसमें उसने जहर मिलाया हुआ था। यहाँ पर Jax Pro एक चालाकी करता है। वो उस जूस को पहले अपनी दोस्त को पीने का कहता है, मगर वो नहीं पीती और वहाँ से भाग जाती है। तभी जब वो भाग रही थी तो कुक लेडी वहाँ पर आकर उस पर भी गोलियाँ चला देती है। उसने उसे भी मार दिया था। इस तरह कुक लेडी ने Jax Pro का भरोसा भी हासिल कर लिया था। वो दोनों एक साथ हो गए थे। अब इन्हें यहाँ पर सातवें गेम को खेलना था जिसका नाम था हैंगमैन। यहाँ पर इन्होंने सही लफ्ज को बताना था और जो ऐसा नहीं करेगा उसको बिजली के झटके दिए जाएंगे। स्टीवन तो ठीक लफ्ज बता देता है और उसकी जान भी बच गई थी, पर Carrie का दोस्त उसे बचाने की खातिर गलत लफ्ज बोल देता है, जिस वजह से उसे जोरदार झटके दिए जाते हैं। उन झटकों से उसकी भी मौत हो जाती है। उसने Carrie को बचाने की खातिर अपनी जान दे दी थी। वो ये सब देखकर बहुत रोती है। गेम में बचे थे अब स्टीवन और Carrie. यहाँ पर वो स्टीवन से कहती है कि तुम ही सबकी मौत के जिम्मेदार हो, तुम्हारी वजह से ही सब मरे हैं, तुम एक बहुत ही बुरे इंसान हो जो सिर्फ अपने बारे में सोचता है। यहाँ पर स्टीवन Carrie से कहता है तुम चाहे जो मर्जी कहो, पर कल तो मैं ही जीतूंगा। अब अगला दिन भी आ जाता है। इन्हें यहाँ पर आखिरी गेम को खेलना था जिसके असूल ये थे कि प्लेयर्स को मैदान में लगे झंडे को तीन मिनट के लिए पकड़ना होगा। Jax Pro दोनों को ये भी बता देता है कि ये फाइनल और आखिरी गेम है, जिसके बाद मैं इस सारी गेम को अपने अकाउंट पर अपलोड कर दूंगा और मैं यहाँ से हमेशा के लिए चला जाऊंगा। गेम के शुरू होते ही Carrie और स्टीवन दोनों एक साथ लाल झंडे को पकड़ लेते हैं। तभी जोर लगाकर स्टीवन उस झंडे को अपनी तरफ खींचता है, जिससे Carrie जमीन पर गिर गई थी। पर जैसे ही Carrie को एक और झंडा नजर आता है जो कि काले रंग का था, वो उसकी तरफ भागती है और उसे ले लेती है, जो बिल्कुल सही झंडा था। तभी कुक लेडी स्टीवन को गोली चलाकर मार देती है, क्योंकि वो हार चुका था। कुक लेडी ने स्टीवन से अपना बदला भी ले लिया था। Jax Pro स्क्रीन पर आकर Carrie को जीतने की मुबारकबाद देता है। तभी वहाँ पर उसके साथी आ गए थे, जिन्होंने Carrie को इंजेक्शन लगाकर बेहोश कर दिया था। जब Carrie को होश आता है तो वो अपने घर में थी, जहाँ पर उसे Jax Pro की आईडी और लिखा हुआ पासवर्ड मिलता है। तभी वहाँ पर Jax Pro का एक साथी आकर उसका मोबाइल भी दे देता है। इसके बाद कहानी के आखिर में हमें तीन महीने बाद का सीन दिखाया जाता है। Carrie भी अब सोशल मीडिया पर बहुत मशहूर हो गई थी। वो बैठी किसी से फोन पर बात कर रही थी। वो आदमी उसे एक वीडियो भेजता है और देखने का कहता है। जैसे ही वो वीडियो को देखती है, वो वीडियो देखकर हैरान हो गई थी, क्योंकि उस वीडियो में कोई और नहीं बल्कि Jax Pro था, जो अपने नए नाम नई आईडी के साथ वापस आ गया था, जो फिर से वीडियोस बना रहा था अपने नए नाम के साथ, जिसको देखकर Carrie बहुत डर गई थी। आगे Jax Pro किसके साथ गेम्स खेलेगा, किस किस की जान लेने वाला था, और इसी सस्पेंस के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।